नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में। ये जो वीडियो है ना भाई, इसमें का अपनी गाड़ी का कैसे दया ख्याल रखना है उसके रिगार्डिंग एक नई चीज़ के बारे में जानेंगे आज। तो भाई एक बार आप गाड़ी देख लो, आगे से लेकर पीछे तक पूरी दिखा देता हूँ आपको। इस सीरीज़ की भाई मैंने कई वीडियो बनाई है, जैसे एक मैंने ये बनाया था कि गाड़ी को कैसे कपड़ों के साथ साफ़ करना है, ठीक है भाई, और दो तीन टॉपिक और थे। तो जो आज का टॉपिक है ना भाई, उसमें वाइपर के रिगार्डिंग बात करेंगे कि वाइपर की केयर आप कैसे कर सकते हो, क्योंकि मोस्टली सर्विस में मैंने देखा है कि जो ये सर्विस सेंटर वाले होते हैं वो ये बोल देते हैं कि भाई वाइपर सूख गई है, वाइपर की रबड़। क्या होता है कि ये देखो, ये जो हमारा वाइपर है ना, इसकी सबसे मेन चीज़ ये इसकी रबड़ होती है। ये वाली जो रबड़ है, ये जो आपको दिखाई दे रही है, ये इसी का कांटेक्ट हमारे विंडशील्ड के साथ होता है। ये जो सामने वाला हमारा शीशा होता है, तो इस रबड़ के का कांटेक्ट ही होता है इससे, और ये रबड़ ही सूख जाती है इसकी, और फिर ये हमें बदलवानी पड़ती है। तो ये इसकी ये जो रबड़ है ना, इसका दोनों दोनों का कॉस्ट, ये दोनों एक ही साथ चेंज होंगी, इन दोनों का कॉस्ट अराउंड ये लगा लो कि दो सौ रुपये के आसपास विद लेबर हमें पड़ता है। तो ये यार जो रबड़ है ना, ये इतनी जल्दी वैसे तो ख़राब होनी नहीं चाहिए, बट इसकी ख़राब होने का मेन रीज़न क्या होता है कि हम इसको या तो सूखा चला दें, मतलब कि हमारी गाड़ी के जो ये वाइपर के एयर वो जहाँ से पानी निकलता ना हमारी मोटर के अंदर, अगर पानी ना हो और ये सूखा शीशे पे चल जाए तब भी ये ख़राब होता है। या फिर इसका एक रीज़न और होता है जिस पे हम कभी भी ध्यान नहीं देते, कभी भी। वो क्या होता है कि अगर आपका जो ये शीशा अगर ये गंदा है और आप इसको जब यूज़ करते हो, इसको चलाते हो, तो चाहे बेशक आप इसको पानी के साथ चलाते हो तो ये ख़राब हो जाता है। तो क्या हमें इस चीज़ से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए कि जब भी आप गाड़ी को निकालो ना, वैसे तो मतलब कि क्या है, अगर आपकी गाड़ी कवर के अंदर खड़ी है, ढक के खड़ी है, अंदर खड़ी है, तो ऐसी कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं सामना करना पड़ेगा। जैसे अब मैं अपनी गाड़ी को भाई हमेशा शेड के अंदर और कवर से ढक के रखता हूँ, तो जब मैंने ये कवर उतारा तो इसके शीशे पे बिल्कुल थोड़ा सा रेत है, मतलब कि ऐसा कोई ज़्यादा रेत है नहीं, दिख रहा होगा आपको। बट अगर यही गाड़ी को अगर मैं बाहर खड़ी करता ना विदाउट कवर, तो भाई ये इसके शीशे का हाल भी ऐसा हो जाता जैसा ये देखो इसके ऊपर कितना रेत जमा हुआ है। तो उस कंडीशन में जब मैं वाइपर चलाता तो मेरी वाइपर की जो रबड़ है ना वो हंड्रेड एंड वन परसेंट ख़राब हो जाती दो तीन बार यूज़ करने से ही, फिर मेरे को ये चेंज करानी पड़ती, अननेसेसरी खर्चा होता। तो इससे बचने का एक ही तरीका है कि जब भी आप गाड़ी अपनी निकालो, अगर आपकी कवर के अंदर नहीं खड़ी है तो जो अपना ये माइक्रो फाइबर क्लोथ होते हैं, इससे एक बार अपने आगे की शीशे को साफ़ कर लो और फिर इसको यूज़ करो। अगर आप इसको यूज़ कर लोगे, साफ़ कर लोगे, तो फिर आपको इसको यूज़ करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, विजिबिलिटी आपकी वैसे भी क्लियर हो जाएगी। बट फिर आता।
फिर भी अगर आप इसको कपड़े से साफ़ करोगे ना तो आपका इसका वाइपर का खर्चा बच जाएगा। फिर बात आती है भाई कि जो इसका जो फ्लूइड होता है वाइपर जो पानी निकलता है उसके अंदर हमें क्या डालना चाहिए। तो उसके अंदर भाई बहुत सारी आपको ऑनलाइन चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे आजकल वो टैबलेट से चली हुई है, उस टैबलेट से तो भाई कुछ होता ही नहीं, वेस्ट ऑफ मनी है वो टैबलेट, मैंने यूज़ करके देख ली, कुछ भी नहीं हुआ। एंड भाई बहुत से लोग कहते हैं कि शैम्पू का एक पाउच डाल लो, तो भाई वो भी नहीं डालना, क्योंकि क्या होता है कि ये जो वॉशर होता है इसके अंदर जो भी सोप वगैरह डलता है ना वो डिफरेंट कंसंट्रेशन का होता है। तो उससे क्या होता है, अगर आप शैम्पू वगैरह डालोगे ना तो वो इसकी जो मोटर होती है जो पानी को बाहर फेंकती है उस पर जम जाएगा वो, और वो फिर आने वाले टाइम पे वो मोटर ख़राब हो जाएगी। तो उस चीज़ से बचने के लिए सबसे बढ़िया क्या होता है कि जब भी आप अपनी गाड़ी को सर्विस पे लेके जाओ ना तो वहाँ से तीन चार अपने पाउच खरीद लाओ जो इसके अंदर डलते हैं। तो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, Maruti की तरफ से ये वाले आते हैं, ये हर कंपनी के मिलेंगे आपको, या फिर आप बाहर से ख़रीद लेना, बाहर भी आपको ये अवेलेबल मिलेंगे। तो इसको ख़रीदने का ये बेनिफिट होगा, इसको आप अपनी मोटर वो जो वॉशर का फ्लूइड होता है उसके साथ मिक्स करके डाल दो। इससे क्या होगा कि आपके जो ये जो विंडशील्ड है ना इस पर हार्मफुल इफेक्ट नहीं पड़ेगा, और आपकी जो वाइपर की रबड़ है ना ये भी बिल्कुल सेफ रहेंगी। ये ज़्यादा महंगी नहीं आती भाई, ये एक ही डलेगा एक बार में। तो इसका जो कॉस्ट है वो अराउंड सत्रह रुपये है, ये देख लो सत्रह रुपये है। और अगर आप ये ए, एक यूज़ करोगे तो ये लगा लो कि ये आपके कई दिन चल जाता है, क्योंकि इसकी ज़रूरत हमें हर रोज़ तो पड़ती नहीं शीशा साफ़ करने की। तो ये मतलब कि ये लगा लो कि अगर आप इसको दो तीन खरीद लेते हो तो ये आपके पाँच छः महीने आराम से निकाल देते हैं, क्योंकि कभी-कभी हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है, हमेशा तो इसकी ज़रूरत पड़ती नहीं। तो इसको क्या करना है, आपको अपना गाड़ी का बोनट खोल के इसको इसके अंदर डालना होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे डलता भाई, इसको खोल के और आप इसको इसके अंदर कैंची से काट के इसके अंदर डाल दो और फिर इसको पूरा भर दो। तो भाई I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं इसी तरह की और वीडियो में, तब तक सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.